मुखम्मद इमान तैसीन ट्रस्टीवी की जानिब से आपका इस्तेखबाल करता हूँ देखते हैं आज की आहिम खबर आज हमारे साथ जो है प्रोमोट कुमार जेन जी जो एक ओल्ड सिटी के माने जानी शक्सियत है हमेशा जो है अवाम की बीच रहते हैं अवाम की खिदमत करते हैं उनसे जानकारी हासिल करेंगे के कोविड में जिस तरीखे से पॉब्लिक जो है प्राब्लम को फेस करी है इसमें जो है आपका कॉंट्रिमुशन क्या रहा और हैदराबार में जितने भी सोशल एक्टिविस है है उन्हों खरीबों की मदद करने के विए से कई लोगों को रहात मिली हम प्रोमोट जीन से जहें जानकारी हासिल करेंगे कि जिस तरीखे से आपने लॉगड़ान में लोगों की मदद कि और हमेशा जो एक कुछ ना कुछ मदद करते रहते आप बताईए प्रोमोट जेन ज कि आप लोगों ने लॉगड़ान के अंदर सब का सयोग देते हुए काम किया और मैं हम लोग यहां पर ओल्ड सिटी के अंदर काफी लोगों को देखे हम लोग कि किसी के घर में राशन नहीं है तो किसी के पास मजूरी नहीं है लोग बहुत परिशान थे उसको देखते हु और हम लोग भी हमारे तरफ से सबजी के पाकिट्स और फूट के पाकिट्स पराय जेगे पर दूद के पाकिट्स ऐसे इंतिजामत करके हम लोग के काम करें लेकिन मैं सभी लोगों से गुजारिश करता हूं कि एक को एक देखकर जिसके पास समर्थ है वो दुसरी लोगों का स बलाक्ट粑 होता ही पालन करें कि हमारी सखर की परिशानिंगाइब Was 어도 और सके हैं यसे निजात मिल सकें क्योंकि यह सब और दलिद्री के एंदर लेकर जा रहा है कम करते जा रहा है समय कम uh करते जा रहा है हमारे बच्चे स्कूल के छोटे बच्चे स्कूल से दूर हो गए कॉलेज के बच्चे दूर हो गए नोकरियां लोगों की चले गई तो हमको सबको सहयोग के साथ काम करके इसको दूर करना है हमारे डाक्टर भाई जो रात दिन अपनी सेवायों में लगे हुए है नर्स और अपने जी एचमसी वाले पोलीस वाले रात दिन अपने लिए दोड रहे हैं तो हमको भी थोड़ा बहुत यह सोच कर इसको एट को प्रिजाद दिलाना है अपने को मैं प्रोमच जैन जी का जो है शुक्र गुजार हूं जो अच्छे बात बताए और ट्रस्टीवी की जानिव से जो है हमारे नाजरीन जो है आज देखेंगे प्रोग्रम हमारे प्रोमच जैन जीनिका जो लोगडाउन से लेकर फिचले लोगडाउन से लेकर आज तक जो जिस तरिकर से हेल्प के हमाम की और हमेशा जो है पॉब्लिक में रहते हैं ऐसे लोगों को आगे आना चाहिए मैं जो है फिर एक बार उनका शुक्रिया अदा करता हूं जो टीवी को न्यूस दिये हैं और जो है मैट्रेस टीवी महमद इमाम तैसीन हुपसे इनलम है धराबास